नमस्कार साथियों, मैं Abhay Sharma आप सभी का Unacademy के MPPSC Vijaypath चैनल पर स्वागत करता हूं। साथियों, आज हमारा maths and reasoning daily dose में ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर क्लास होना था, लेकिन किसी टेक्निकल रीज़न की वजह से ये क्लास लाइव नहीं हो सका है। तो हम अपने क्रम में कोई व्यवधान ना आए, कोई रुकावट ना हो, इसलिए इसको रिकॉर्ड करके आज आपको क्लास दे रहे हैं। बाकी रवि सोमवार से हम लोग नियमित समय पर फिर लाइव क्लास लेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज का पहला question. और आज का पहला question हमने स्क्रीन पे लगा दिया है। In a certain code 329 means God is live, 927 means love is beautiful, what is the code for G O D God? एक निश्चित भाषा में 329 को आ, का अर्थ है गॉड इज लाइव, है ना। तो 329 का अर्थ है गॉड इज लाइव। ओके, चलिए तो देखिए 329 का आपको कोड दिया है गॉड इज लाइफ। 329 का आपको कोड दिया है God is life, God, God is life, is love, God is love, sorry God is love, ठीक है। और 927 को क्या कोड कर रहे हैं ये nine twenty, nine twenty seven को कोड कर रहे हैं। 927 love is beautiful, love is beautiful, इसको क्या कोड कर रहे हैं? Love is beautiful, love is beautiful, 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 ठीक है, ब्यूटीफुल। तो गॉड के लिए क्या कोड होगा? देखो गॉड यहां पर है, इज लव यहां पर भी है, इज लव यहां पर भी है। अच्छा, इसमें हमारा 2 और 9 कॉमन है और इसमें भी 2 9 कॉमन है, तो बचा 3 और 7। तो फिर बेटा गॉड का मीनिंग क्या हो जाएगा? 3, और ब्यूटीफुल का मीनिंग क्या हो जाएगा? 7। हमको गॉड का मीनिंग पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर गॉड का जो कोड है वो कितना होगा? गॉड का कोड कितना होगा? ये होगा 3 9, 3 होगा, 3 है ना, 2 9 तो हमारा कोड हो ही गया, तो गॉड का कोड क्या होगा? 3। तो बेटा इस हिसाब से question का आंसर क्या हो गया? बी, है ना। तो ये हमारा आज का पहला question था। आज का सेकंड question हम लेते हैं। चलिए सेकंड question स्क्रीन पर है और कैब को 13 लिख रहे हैं, फीट को 41, तो जेट को क्या लिखेंगे, ये हमारा question है, ठीक है। तो मेरे साथ साथ आप भी बनाइए। तो कैब को 13 लिख रहे हैं, कैब को लिख रहे हैं 13, ठीक है, कैब को 13 लिख रहे हैं। तो कैब को 13 लिख रहे हैं तो क्या लॉजिक लगा होगा इसमें? कैब को 13 लिखने के पीछे लॉजिक क्या लगा होगा? और फीट को हम लिख रहे हैं 41, फीट को हम लिख रहे हैं 41, ठीक है, फीट को लिख रहे हैं 41। तो अब आप बताइए कि जेड का कोड क्या होगा, जेड जे ए डी ई का कोड क्या होगा। तो देखो कोडिंग डिकोडिंग के लॉजिक्स में यही होता है कि सबसे पहले तो हम यही सोचते हैं कि भाई अल्फाबेट्स का क्रम क्या है। तो सी जो होता है वो हमारे 3 नंबर पे होता है, ए जो होता है वो 1 नंबर पे होता है और बी जो होता है वो 2 नंबर पे होता है, ठीक है। तो ये भैया 3, इनको जोड़ोगे तो 3 एकम 3 और 2 5 आ रहा है, है ना, 6 आ रहा है, ये टोटल इनका कितना आ गया 6, लेकिन ये हमारा 13 है। तो यहाँ पर एफ क्या होता है 6 होता है, ई क्या होता है 5 होता है, और ये ई क्या है, ये ई भी हमारा 5 है, और ये डी क्या है हमारा 4 है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है 6 और 5 और 5 10, 10 और, अ, 10, 10 और 10 20 हो गया, है ना, लेकिन ये 41 है। तो यहाँ बेटा एक बात समझ में आ रही है कि इनका जोड़ जो है वो हो रहा है, इनका जो जोड़ है वो हो रहा है 6, और 6 दूनी 12 प्लस 1, 6 दूनी 12 प्लस 1 होता है 13, तो इंटू टू प्लस वन। और यहाँ पर भी देखो आप इनका जोड़ कितना हो रहा है 6 प्लस 5 प्लस 4, तो ये कितना हो गया 6 और 4 10 और 10 20, तो दो जोड़ कितना हो गया 20, ये 41 है, तो 20 इंटू दो प्लस वन, बीस इंटू दो प्लस वन, तो ये कितना हो गया 41, ये कितना हो गया 41, क्लियर है। तो ये 41 हो गया आपका। तो भैया आप यहाँ से सोचिए कि अब इसका कोड क्या होगा, जे कितना होता है 10 होता है, ई कितना होता है 1 होता है, डी कितना होता है 4 होता है, और ई कितना होता है 5 होता है, जे ए डी ई यही होता है। तो इनका जोड़ कितना होगा, इनका जोड़ होगा 10 और 1 11, 11 और 11 कितना हो गया ये 5 और 5 10 और 10 20 हो गया, जोड़ कितना हो गया इनका 20 हो गया। तो 20 को क्या लिखेंगे, 20 दूनी 40 और 1 41, 20 दूनी 40 और 1 41, तो 41 होना चाहिए। इसका आंसर क्या होना चाहिए, इसका आंसर होना चाहिए 41, ठीक है। तो डी इज राइट आंसर इसका, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे मैं लगा देता हूं और आप अगले क्वेश्चन को बनाइए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 3 स्क्रीन पे है और इसका जवाब क्या होगा ये आपको देना। तो अल्फा कोडिंग डिकोडिंग का कंसेप्ट यही है कि आप इसमें नंबर डालिए सबसे पहले, तो ये एक हो गया, ये चार हो गया, ये सात हो गया और ये दस हो गया, ठीक है। ये आपका एम कितना हो गया थर्टीन, पी कितना हो गया सिक्सटीन, एस कितना हो गया नाइनटीन और बी कितना हो गया ट्वेंटी टू, ठीक है। तो एक चार सात दस, तो बेटा एक में बारह जोड़ोगे तो तेरह आ रहा है, है ना, और चार में बारह जोड़ोगे तो सोलह आ रहा है, सात में बारह जोड़ोगे तो उन्नीस, बिल्कुल ठीक है। तो बेटा प्लस टू का प्लस ट्वेल्व का लॉजिक चल रहा है, सब में प्लस ट्वेल्व कर दो तो आपका ये लॉजिक जा रहा है। तो इस हिसाब से आपको बैक जाना है। अब देखो बैक जाना है, आपको बैक जाना है तो इसमें प्लस टू का लॉजिक है तो इसमें माइनस ट्वेल्व, प्लस ट्वेल्व का लॉजिक है तो इसमें माइनस ट्वेल्व का लॉजिक लगेगा। तो ये एन कितना हो गया चौदह, और इसको आप बारह कम करोगे तो कितना हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। दो का मतलब बी। अब बेटा एक ही ऑप्शन है जो बी से शुरू हो रहा है, है ना, तो बिना सोचे समझे आप क्या आंसर टिक कर दो, इसका ए ऑप्शन इसका आंसर टिक कर दो, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो पूरा हमको चेक करने की जरूरत ही नहीं थी, पहले ऑप्शन से ही हम हिट कर गए कि इसका आंसर क्या होगा, ए इसका आंसर होगा। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये हमारा हो गया, तीसरा हो गया, अब हम चौथे क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए ठीक है, चौथा क्वेश्चन स्क्रीन पे है, three eight six four zero one four one seven four three four and question mark, ये क्या होगा ये आपको बताना, ठीक। तो सीरीज में लॉजिक क्या होता है, सीरीज अगर तेजी से ग्रो कर रही है तो मल्टीप्लाई का लॉजिक है, और स्लोली ग्रो कर रही है तो डिफरेंस का लॉजिक है। तो यहाँ सीरीज को देख के आप समझिए, सीरीज थोड़ी स्लोली जा रही है, तो स्लोली जा रही है तो फिर आप इसमें गैप सर्च कीजिए बेटा, गैप कितने का होगा। तो पहले यहाँ पर गैप कितना आ रहा है भाई, ग्यारह में से छह हटाओगे तो पांच आ गया, नौ में से आठ हटाओगे तो एक आ गया, तो पंद्रह का गैप है यहाँ पे। यहाँ पर गैप बेटा सोलह का देखते ही समझ में आ रहा है। यहाँ आप देखो सत्रह दूनी चौंतीस तो है, सत्रह का गैप आ रहा है, है ना। तो बेटा फिर नेक्स्ट गैप कितना होना चाहिए, नेक्स्ट गैप होना चाहिए आपका एटीन का। नेक्स्ट गैप कितना होना चाहिए एटीन। तो आप देखिए अट्ठारह जोड़ दीजिए तो आठ चार बारह का दो है ना, एक बच गया, चार और एक तीन और एक तीन और एक चार और एक पांच एंड फोर फिफ्टी टू। तो बेटा answer is D option, right. तो आंसर हमारा क्या हो गया आज का, डी ऑप्शन इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो ये था आज के हमारे डेली डोज का चौथा क्वेश्चन। अब जो मजा लाइव पढ़ने में है वो मैं समझता हूँ रिकॉर्डेड में नहीं होगा, बट आज के लिए आपको मैनेज करना है। नेक्स्ट क्लास जो मंडे को होगी हम उसको प्रॉपर तरीके से ले लेंगे। आज कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ये क्लास हमारी लाइव नहीं हो पा रही है, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, मुझे खेद है। और आज हम ऐसे ही पढ़ेंगे, बाकी इसका अपना शेड्यूल टाइम से भी अलग टाइम पर ये क्लास हो रही है, है ना, तो थोड़ा सा आप मैनेज कीजिए आज। और अगला क्वेश्चन हमने स्क्रीन पर ले लिया है और एक हमारा टेबल दिया हुआ है, चार तीन से दस बना, आठ छः से छियालीस, तो पाँच नौ से क्या बनेगा। तो बेटा इसमें क्या लगता है आपको क्या होगा? देखो बड़ी संख्याएं कैसे बन रही हैं हमको इसको देखना है, बड़ी संख्याएं कैसे बन रही हैं हमको इसको देखना है, और लास्ट नंबर क्या होगा ये हमको निकालना है। तो चार तीन बारह होता है, आठ छः अड़तालीस होता है और नौ पंच, देखो तो बेटा यहाँ लॉजिक देखते ही समझ में आ रहा है, चार तीन बारह होता है, इसमें से दो कम कर दो तो दस आ गया। आठ छः अड़तालीस होता है, आठ छः अड़तालीस होता है, इसमें से दो कम कर दो तो छियालीस आ गया। तो बेटा पाँच नौ पैंतालीस होता है और इसमें से पैंतालीस में से दो कम कर दो तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर्टी थ्री। तो बेटा आंसर इसका कितना हो गया, ए ऑप्शन इसका आंसर हो गया। ठीक है, इसका आंसर कितना हो गया, ए ऑप्शन इसका आंसर हो गया। क्लियर है भाई? चलिए उम्मीद करता हूं आपको बात समझ में आई होगी। और हम अगला क्वेश्चन लेते हैं इस क्रम में, नेक्स्ट क्वेश्चन आज का। तो चलिए थोड़ा सा समय भी देते हैं आपको। अब जैसे ये क्वेश्चन है, छठवां क्वेश्चन है, ये नॉर्मली ये पैटर्न हमारा बैंक के एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है, आ, लेकिन ये आ सकता है किसी भी एग्जाम में, अन्य एग्जाम में भी पूछा है। बैंक का तो लगभग फिक्स क्वेश्चन होता है। तो आप सोचिए इसमें कौन सा कंक्लूजन इसका सही हो सकता है, बट इसमें ऑप्शन हमको कहीं नजर नहीं आ रहे हैं, है ना। कंक्लूजन हमारा ये ऑप्शन हमारे इसमें हमको शो नहीं हो रहे हैं। चलिए कोई नहीं, ऑप्शन शो नहीं हो रहे तो मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, है ना। इसमें चार ऑप्शन होते हैं, चार ऑप्शन होते हैं। जैसे फर्स्ट फॉलो, दूसरा होता है बेटा सेकंड फॉलो, दूसरा ऑप्शन होता है हमारा सेकंड फॉलो, जो थर्ड ऑप्शन होता है हमारा, है ना, first and second both, first and second both, ठीक है। और ऐसे बेटा चौथा आ जाता है आइदर वन और टू, है ना, आइदर वन, आइदर वन और टू, ये होता है हमारा आइदर, या तो एक या दो, है ना, ये आ जाता है। अब इस क्वेश्चन में क्या होता है वो देखिए। देखो एच जो है वो आई से छोटा या बराबर है, आई पी से छोटा या बराबर है, पी जे से छोटा या बराबर है, ठीक है। और ई और टी का अलग ही खेल दे रखा है कि ई, अच्छा ये बीच में कॉमा नहीं आना चाहिए, ये गलत है। तो जो ई है वो जे से बड़ा या बराबर है और टी ई के बराबर है। तो कहानी एच और जे के बीच की है, कहानी एच और जे के बीच की है। तो बेटा ये है एच और ये है जे, तो बेटा हमको केवल इनके बीच में ही सोचना है। देखो अगर हम लेस देन सिंबल को ले लें तो जे से छोटा पी, पी से छोटा आई, आई से छोटा एच। इसका मतलब जो है कि जो एच है वो जे से छोटा तो हो ही रहा है, एच जो है वो जे से छोटा तो हो ही रहा है, है ना। लेकिन हम इक्वल का साइन भी ले लेते हैं तो जे बराबर पी, पी बराबर आई, आई बराबर एच, तो उस कंडीशन में आई और एच बराबर भी हो सकते हैं, तो हम ऐसा साइन भी ले सकते हैं। तो कंक्लूजन तो हमारा ये निकल के आ रहा है कि H less than equal J है। आप बात समझिए, जो एच है वो लेस देन इक्वल जे है। अब बेटा इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जो एच है इसमें दो रिजल्ट हैं, बट हम श्योर नहीं है कि कौन सा रिजल्ट हमारा हो सकता है। तो बेटा हम बोलेंगे एच या तो जे से छोटा है, एच या तो जे से छोटा है, जे से छोटा है, एच या तो जे से छोटा है या जे के बराबर है, या या जे के बराबर है, जे के बराबर है। ठीक है, बात समझे आप। तो अगर आपको बोला जाए कि एच जे के छोटा है तो ये गलत होगा। अगर आपसे बोला जाए कि individually H is less than J तो ये रॉन्ग होगा, क्योंकि एग्जैक्टली हमको नहीं मालूम, हमको निश्चित रूप से ये नहीं पता कि एच जे से छोटा है या नहीं है, छोटा है या बराबर है, इनमें से दो में से कोई एक बात है। निश्चित रूप से हम ये नहीं कह सकते कि एच और जे बराबर हैं, हम निश्चित रूप से ये भी नहीं कह सकते कि एच जे से छोटा है। बात समझे आप। तो बेटा यहाँ पर अगर फर्स्ट फॉलो बोलो, आप बोलो कि पहला सही है, नहीं हम श्योर नहीं है, पहले के बारे में हम श्योर नहीं है कि एच जैसे छोटा है, ये पक्का नहीं है, हमको डाउट है, छोटा हो भी सकता है या बराबर भी हो सकता है। दूसरा आप बोलो कि नहीं एच जे के बराबर है, तो हम यहाँ पर भी श्योर नहीं है, एच जे के बराबर है, ले ठीक है, पहला और दूसरे बोथ, ये भी बेटा गलत हो गया। लेकिन हम ये बोल सकते हैं कि या तो पहला सही है या सेकंड सही है। तो बेटा इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन। बात समझे आप, है ना, क्लियर हुआ आपको। तो या तो बेटा पहला वाला सही है, individually first wrong, individually first wrong और इंडिविजुअली सेकंड भी रॉन्ग, बट कंपेरेटिवली वन और टू में से कोई एक तो डेफिनेटली सही होना ही है, तो इसको हम बोल देते हैं आइदर वन और टू इज राइट. क्लियर है, या आइदर वन और टू इज फॉलोज. ठीक है, चलो तो ये था हमारा आज का question नंबर छह। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question पे। question नंबर सेवन है हमारा। चलिए बनाइए आप लोग साथ साथ मेरे कि पांच वस्तुएं हैं के एल पी आर और टी, एक के ऊपर एक रखी हैं, है ना, एक क्रम से रखी है, मतलब एक वस्तु ऊपर है, फिर एक ऊपर है, फिर एक ऊपर है, ऐसे रखी हुई हैं, और आपको बताना है कि नीचे से दूसरी स्थिति किसकी होगी। ठीक है, तो नीचे से दूसरी स्थिति किसकी, तो पांच है के एल पी आर टी, और जरूरी नहीं है इस क्रम में हो, के जो है टी के ठीक ऊपर है, तो के जो है वो टी के ठीक ऊपर है, ठीक, के टी के ठीक ऊपर है और आर के ठीक नीचे है, के आर के ठीक नीचे है, के की स्थिति क्लियर हो गई, ठीक है। एल पी के ऊपर है, अब एल और पी का कुछ पता ही नहीं है अभी, एल पी के ठीक ऊपर है और टी के ठीक नीचे नहीं है, टी के ठीक नीचे नहीं है, इसका मतलब देखो इनके बीच में तो आ नहीं सकता, मतलब ये ऊपर की स्थिति में बनेंगी, तो एल पी के ठीक ऊपर है, मतलब यहाँ पी होगा और इसके ऊपर एल होगा। ये आपको समझ में आया। तो नीचे से दूसरी स्थिति बेटा किसकी नजर आ रही है, नीचे से दूसरी स्थिति हमको के की नजर आ रही है, के की नजर आ रही है क्या? एक बार और पढ़ लेते हैं इसको, एक बार और पढ़ लेते हैं, कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया जल्दबाजी में। तो कहते हैं कि के के ठीक ऊपर, के के टी के ठीक ऊपर है, जो के है वो टी के ठीक ऊपर है और आर के ठीक नीचे, परफेक्ट है बेटा, इसमें तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एल बी के ठीक ऊपर और टी के ठीक नीचे है, जो एल है वो पी के ठीक ऊपर है और टी के ठीक नीचे, टी के ठीक नीचे है, अच्छा टी के ठीक नीचे है, ओके। तो ये थोड़ा सा यहाँ एरर हो गया हमारा, थोड़ा सा यहाँ एरर हो गया, तो देखते हैं कहाँ ये ऊपर वाली स्थिति गलत हो गई है ना, ये स्थिति गलत हो गई, तो फिर ये नीचे बनेगा, जो टी के नीचे एल है और एल के नीचे पी है, टी के नीचे एल है और एल के नीचे पी। तो हमको बताना है नीचे से दूसरी स्थिति किसकी है, तो नीचे से दूसरी स्थिति एल बन रहा है, तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हुआ और अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं स्क्रीन पर। तो उम्मीद करता हूं आपको इसमें कोई डाउट नहीं होगा और हम बढ़ते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट है कि क्वेश्चन नंबर आठ क्या दिया है भैया, आठ दिया है कि Shyama says that father of Rajeev father is my father, how Shyama is related to Rajeev. Shyama कहती हैं कि राजीव के पिता, श्यामा कहती हैं मतलब फीमेल है, श्यामा कहती हैं कि राजीव के पिता के पिता मेरे पिता हैं, राजीव के पिता, तो राजीव कोई बंदा है, राजीव के पिता, इनके जो पिता हैं ट्रायंगल में मेल है तो ट्रायंगल में लेंगे, और इनके भी पिता, राजीव के पिता के पिता, राजीव के पिता के पिता मेरे भी पिता हैं। अब राजीव के पिता, तो अब भाई अब श्यामा यहाँ भी हो सकती है, श्यामा, श्यामा। तो राजीव के पिता के पिता श्यामा के भी पिता हैं, श्यामा के भी पिता हैं। तो श्यामा का राजीव से क्या संबंध है? तो श्यामा जो है राजीव के पिताजी की बहन हो गई। तो बेटा इसका आंसर क्या हो गया? बी ऑप्शन हो गया, है ना। श्यामा जो है राजीव के पिताजी की बहन, और श्यामा फीमेल है, ये तो हमको पहले ही क्लियर है, कहती है, लिखा है। तो श्यामा कौन है? राजीव के पिता की बहन। तो श्यामा का राजीव से क्या संबंध है? तो श्यामा क्या है? पिता की बहन। ठीक है, चलिए ये आपका हो गया आंसर। और लेते हैं अगला क्वेश्चन आज का, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो रोज की क्लास तो हमारी थोड़ी लंबी चलती थी, लेकिन आज लाइव नहीं हो पा रहा है टेक्निकल इशू से, तो हम रिकॉर्डेड क्लास दे रहे हैं, तो थोड़ा सा समय कम लगेगा, ये क्लास आपकी जल्दी खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो अगला है कि घड़ी के घड़ी की पानी की छवि, water image of a clock is showing time 442। Water image है बेटा, वाटर इमेज का सवाल है कि वाटर इमेज है, नीचे मतलब पानी है, और या फ्लोर पर कांच लगा हुआ है, वो भी बात हो गई। तो वाटर इमेज है, तो वाटर इमेज में 442 का रियल टाइम क्या होगा? तो जल्दी से आप सोचिए, रियल इमेज रियल टाइम क्या होगा? तो 442 का रियल टाइम क्या होगा? तो देखो दो तरह के क्वेश्चन होते थे इसमें, एक मिरर इमेज का होता था और एक वाटर इमेज का होता था। ठीक है, तो वाटर इमेज के लिए आपको एक टाइम बताया गया था जिसमें से इसको माइनस किया जाता है, और मिरर इमेज के लिए भी एक टाइम बताया था आपको, है ना। तो बेटा वाटर इमेज का वो टाइम कितना होता है? वो 630 होता है, 590 या 630। हम 590 में से घटा दें या हम 630 में से घटा दें, यही बताया गया था आपको, या तो 590 में से या 630 में से घटा दें। ठीक है, तो वाटर इमेज निकालना है 442 का, तो बेटा 442 को आप माइनस कर दो 590 में से, ठीक है। तो ये कितना आया बेटा? ये आ गया 8 आ गया, ये 8 आ गया आपका, और ये 4 आ गया 48, और ये कितना आ गया 1। तो बेटा आंसर आना चाहिए इसका ए ऑप्शन 148 है ना। तो क्लॉक में एक वाटर इमेज होता है, एक मिरर इमेज होता है। अगर मिरर इमेज होता है तो हम 1160 में से घटाते थे, और वाटर इमेज होता है तो हम 590 या 630 में से घटाते थे। तो 590 को हम 630 भी बोल सकते हैं, लेकिन 30 से बड़ा 42 है, इसलिए हमने इसको 590 ले लिया, नहीं तो हम घटाते किसमें से? 630 में से घटाते। 30 में से 42 नहीं घटता, इसलिए 60 मिनट इधर ट्रांसफर कर दिए, तो 590 में से हमने घटा दिया। क्लियर है बेटा? चलिए, तो मेरे साथ साथ चलते जाइए। और अगला reasoning में आज के डेली डोज में आखिरी क्वेश्चन reasoning का, और ये हमारा अर्थमेटिकल reasoning का चैप्टर क्वेश्चन है, और इसको आप बनाइए, अर्थमेटिकल reasoning के इस क्वेश्चन को आप बनाइए। क्या दिया है कि एक चिड़ियाघर में, एक चिड़ियाघर में हिरन और मोर होते हैं। ठीक है, हिरन है और मोर है, एक चिड़ियाघर में हिरन और मोर होते हैं।
सिर गिनने पर वे 80 के हो, सिर गिनने पर वे 80 होते हैं और उनके पैरों की संख्या 200 होती है। देखो सिर हेड हमारे कितने हैं? 80। अब हर कोई भी पक्षी हो, कोई भी जीव हो, हेड तो सबका एक ही होता है। तो हेड 80 है मतलब नंबर ऑफ टोटल अगर आप निकालोगे उनकी संख्या तो वो 80 है। अच्छा, पैर किसी के 2 होते हैं, पक्षियों के नॉर्मली 2 होते हैं और पशुओं के 4 होते हैं, ठीक है। तो कितने मोर हैं ये आपको बताना है। तो बेटा मान लो कि जो मोर है वो एक्स है, मोर कितने हैं? एक्स हैं। तो मोर एक्स है तो बेटा हिरन कितने होंगे? हिरन होंगे आपके, जो निकालना उसको एक्स मान लिया, हिरन होंगे हमारे 80 माइनस एक्स, क्योंकि टोटल कितने हैं? 80 है। मोर का हिरन का टोटल कितना दिया है? 80 दिया गया है, ठीक है। अब बेटा मोर के लेग कितने होते हैं? 2, और हिरन के लेग कितने होते हैं? 4। तो अगर टोटल नंबर ऑफ लेग्स निकालें तो मोर के और हिरन के लेग को जोड़ दो तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 200, ये कितना हो जाएगा? 200, ठीक है। तो ये हो गया टू एक्स प्लस चार सौ आठ चौक बत्तीस माइनस फोर एक्स बराबर दो सौ। अब दो सौ तीन सौ बीस में से घटेगा तो एक सौ बीस आ जाएगा और माइनस टू एक्स हो जाएगा तो टू एक्स बराबर हो जाएगा। तो फिर x का मान कितना आ गया? x का मान यहाँ से आ गया, x का मान यहाँ से आ गया साठ। तो बेटा आंसर कितना हो गया? सिक्सटी, है ना। तो नंबर ऑफ पिकॉक्स हमको बताना है, मोरों की संख्या हमको बतानी है। तो मोर बेटा कितने होंगे? सिक्सटी हमारा आंसर हो गया, राइट आंसर इज सिक्सटी हो गया, ठीक है। तो ये था आज के हमारे डेली डोज में reasoning का डोज, शुरू के दस question ये हमने कर दिए हैं, ये हमने बना दिए हैं, ठीक है। और अब हम लेंगे अपना maths का सेक्शन, ठीक है भाई। अब हम लेंगे अपना maths का सेक्शन और maths में बढ़िया बढ़िया शानदार question आपके लिए थे आज, बनाते हैं बेटा। आज का पहला maths का question लेते हैं और आराम से बनाते हैं। Question number eleven, the length of a road is one kilometre. The number of plants required for plantation at a gap of twenty meter in both side of the road is. एक सड़क की लंबाई है एक किलोमीटर, सड़क के दोनों ओर 20 मीटर की दूरी पर हमको वृक्षारोपण करने के लिए कितने पेड़ लगाने होंगे? तो देखो मजे की बात यह है कि हर 20 मीटर पर हम एक पेड़ लगाते हैं। तो आप देखो अगर हम अगर हम 20 मीटर की डिस्टेंस ले लें तो बेटा पेड़ कितने लगेंगे? एक पेड़ यहाँ लगेगा और एक पेड़ यहाँ लगेगा।
तो एक डिस्टेंस ली तो दो, दो पेड़ लग गए। अच्छा 20 मीटर की बेटा दो डिस्टेंस होती तो पेड़ कितने लगते, एक, दो और तीन लगते। दो दूरी है 20-20 मीटर की तो तीन पेड़। अच्छा चार दूरी होती, चार दूरी होती तो पेड़ कितने हो जाते, चार हो जाते। तो आप कहीं ना कहीं ये देखो कि 20 मीटर की एक दूरी है तो दो पेड़, दो दूरी है तो तीन पेड़, तीन दूरी है तो चार पेड़। तो 20 मीटर के जितने पेच हैं, जितने पेचेस हैं, उनसे पेड़ एक तरफ जाते, एक जाता है। तो आप देखो कि एक सड़क जो एक किलोमीटर की है, मतलब 1000 मीटर की है, तो 1000 मीटर में 20-20 मीटर के कितने टुकड़े बनेंगे, तो बेटा कितने बनेंगे, 50। तो इसका मतलब एक किलोमीटर पर सड़क के एक और पेड़ कितने लगेंगे, इक्यावन। भाई जितने 20 मीटर के टुकड़े होंगे, जितने 20 मीटर के टुकड़े होंगे उससे पेड़ एक ज्यादा होगा, यही तो है। तो आप देखो कि सड़क के एक ओर इक्यावन पेड़, सड़क के एक ओर इक्यावन पेड़, एक ओर पेड़ कितने होंगे, इक्यावन। तो पेड़ तो हमको दोनों तरफ लगाने हैं, तो कुल दोनों ओर पेड़ कितने हो जाएंगे, तो बेटा दोनों ओर पेड़ हो जाएंगे, दोनों ओर पेड़ हो जाएंगे हमारे कितने, 102। दोनों ओर पेड़ हो जाएंगे हमारे 102। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। ये option is right option, clear है। तो सड़क के एक ओर पेड़ हो गए इक्यावन, तो दोनों ओर पेड़ कितने हो गए, 102। तो question नंबर 11 maths में जो हमारा आज का डेली डोज था उसका पहला क्वेश्चन, पहला आंसर कितना हो गया, 102। क्लियर है। चलिए, तो आज हमारे वर्ष का आखिरी दिन है और आखिरी दिन हमारी क्लास में कुछ टेक्निकल इशू आ गया और टेक्निकल इशू आने की वजह से आज हम लोग अपनी क्लास लाइव नहीं ले पा रहे हैं। लाइव नहीं ले पा रहे हैं तो हम क्या ले रहे हैं, हम रिकॉर्डेड क्लास ले रहे हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं भैया, रिकॉर्डेड ही पढ़ेंगे, है ना, रिकॉर्डेड ही पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चंस के लिए। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है और इसको आप बनाइए। चलिए इसको आप बनाइए। यदि एक सिलेंडर है, बेलन है कि ऊंचाई में 15% की वृद्धि करते हैं और उसकी रेडियस में 10% रिड्यूस करते हैं रेडियस को, तो बेटा आपको बताना है कि उसके कर्व्ड एरिया में, उसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल में, यानी कि कर्व्ड एरिया में कितना चेंज होगा, कितने परसेंट का चेंज होगा, है ना। परसेंटेज का क्वेश्चन है, आप चाहें तो बोल सकते हैं कि मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, बात एक ही है, है ना। तो देखो हाइट में वृद्धि हो रही है 15% की। देखो सबसे पहले आप ये समझ लो कि कर्व्ड एरिया क्या होता है बेटा।
जो सिलेंडर का कर्व्ड एरिया क्या होता है, दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है, वो कर्व्ड एरिया क्या होता है, टू पाई आर एच क्या होता है, perimeter of base into height, है ना, perimeter of base into height यानी कि टू पाई आर एच। अब यहाँ पे बेटा पैरामीटर केवल दो है, तो मैथमेटिकल वैल्यू है टू पाई, तो पैरामीटर केवल दो है, ठीक है। तो रेडियस जो है वो फिफ्टीन परसेंट बढ़ रही है, रेडियस जो है बेटा फिफ्टीन परसेंट बढ़ रही है और जो हाइट है वो टेन परसेंट घट रही है। तो मैं पहले भी बता चुका हूं, अब फिर बताता हूं आपको कि अगर प्रोडक्ट ऑफ टू या मोर देन टू पैरामीटर हो और हर पैरामीटर में परसेंटेज में चेंज दिया गया हो तो ये परसेंटेज चेंज हमारा सक्सेसिव चेंज हो जाता है, ठीक है। तो हम इसको क्रमागत परिवर्तन की दृष्टि से देखते हैं। तो बेटा पंद्रह परसेंट बढ़ने का मतलब क्या होता है, पंद्रह परसेंट बढ़ने का मतलब होता है पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, तीन बटे बीस। पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, तीन बटे बीस। और दस परसेंट कम हो रहा है तो दस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे दस। तो बेटा एक बटे दस, तो पंद्रह परसेंट बढ़ रहा है तो बीस से बढ़ के तीन तेईस हो गया। तो हमारी जो रेडियस थी पहले बीस थी, बीस से बढ़ के अब कितनी हो गई, तेईस हो गई। और हाइट हमारी कम हो रही है टेन परसेंट, तो दस पे एक की कमी, तो दस से हमारी हाइट जो है वो घट के कितनी हो गई, एक कम कर दोगे तो बाईस, कम हो जाएगी बाईस। तो आप देखो बाईस को दो से काट दो, अगर दो से ये भी कट रहा है ग्यारह बार और ये कट रहा है हमारा दस बार, तो दस इंटू दस यानी कि सौ, सौ रुपये अगर हैं तो बेटा कितने हो जाएंगे, ये कितने हो जाएंगे आपके ग्यारह तीन तैतीस, ग्यारह तीन तैतीस, कुछ गड़बड़ हो गया क्या, अरे सॉरी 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 सॉरी, दस से घट के नौ हो जाएगा ना, दस से घट के क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। एक मिनट में दोबारा लिख देता हूं पूरा। चलिए तो इसको हम दोबारा लिख लेते हैं। तो देखो बीस से बीस से कितना हो गया, बीस से हो गया तेईस, ठीक है, और दस से घट के कितना हो गया नौ, दस से घट के कितना हो गया नौ, ठीक है। अब कुछ कट तो रहा नहीं है, तो मेरे पास अगर दो सौ थे तो बढ़ के कितना हो गए, नौ तीन सत्ताईस और दो बचा नौ दूनी अठारह और तो बीस, दो सौ सात। तो बेटा इसका मतलब सात की वृद्धि हो रही है दो सौ पर, सात की वृद्धि हो रही है दो सौ पर इंटू हंड्रेड परसेंट, तो जो वृद्धि हो रही है वो कितनी हो रही है, साढ़े तीन परसेंट। बेटा ये कितना आ गया, ये आंसर आ गया थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। आंसर कितना आ गया, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। अच्छा बढ़ रहा है तो इंक्रीज्ड, तो इसका आंसर कितना हो गया, इसका आंसर हो गया बी ऑप्शन, इसका राइट ऑप्शन हो गया। क्लियर है?
तो परसेंटेज का बेसिक क्वेश्चन था हमारा और इसका आंसर हो गया बी ऑप्शन। ठीक, चलिए फटाफट से हम लेते हैं अपना आज का तेरहवा क्वेश्चन। आठ क्वेश्चन हमारे बाकी हैं, बहुत जल्दी से हो जाएंगे। तो अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। चलिए इसको पढ़िए और एक बार कोशिश कीजिए बनाने की। एक दुकानदार को अपने माल का जो क्रय मूल्य है, कॉस्ट प्राइस है, से कितना परसेंट अधिक प्रिंट करना चाहिए, है ना। अब इसको ऐसे लिखें, अगर सीपी से वो कह रहे हैं एमपी कितना परसेंट अधिक रखे जिससे कि बारह परसेंट की डिस्काउंट के बाद भी, जिससे कि बारह परसेंट की डिस्काउंट के बाद भी उसको बत्तीस परसेंट का लाभ हो, उसको बत्तीस परसेंट का लाभ हो। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो कई प्रकार से इस क्वेश्चन को आप बना सकते हो। वो कह रहे हैं कि सीपी से एमपी हमारा क्या हो कि बारह परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद भी हमको बत्तीस परसेंट का लाभ हो, ठीक है। सीपी से एमपी कितना परसेंट आवक हो, है ना। तो बेटा सीपी और एमपी का जो रेशियो होगा वो कितना होगा ये आपको बताना है। देखो यहाँ एक फॉर्मूला भी बनता है, मैं आपको फॉर्मूला भी बताता हूँ। एमपी के हिसाब से सेलिंग प्राइस कितनी होगी और सीपी के हिसाब से सेलिंग प्राइस क्या होगी। सीपी के बेटा हिसाब से सेलिंग प्राइस होगी एक सौ बत्तीस परसेंट। सीपी के हिसाब से जो सीपी का एक सौ बत्तीस परसेंट, सीपी का एक सौ बत्तीस परसेंट ये सेलिंग प्राइस होगी। और बेटा आप बोल सकते हो कि प्रिंट प्राइस का अट्ठासी परसेंट भी हमारी सेलिंग प्राइस होगी, प्रिंट प्राइस का अट्ठासी परसेंट भी हमारी सेलिंग प्राइस होगी होगी। एमपी जितने भी है उसको आप बारह परसेंट कम कर दोगे, अट्ठासी परसेंट पर बेचोगे। तो बेटा यहाँ से सीपी और एमपी का रेशियो आ जाता है कितना आया था, ग्यारह से काटोगे ग्यारह आठ अट्ठासी और ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, है ना। या चार से काटोगे चार दूनी बारह और चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, ठीक है। डायरेक्ट बेटा इसको कैसे याद रखते हैं कि सीपी बटे एमपी बराबर, सीपी बटे एमपी बराबर हम क्या करते हैं कि अट्ठासी बटे एक सौ बत्तीस हो रहा है ना, तो ये हंड्रेड माइनस डी, आपको ये फॉर्मूला शायद आपको याद हो, मैं पढ़ाता हूँ इसको ऑफलाइन क्लास में और ऑनलाइन में भी मैंने पढ़ाया है। सीपी बटे एमपी बराबर हो जाता है, ये हो जाता है आपका हंड्रेड माइनस डी बटे hundred plus D, hundred minus D बटे हंड्रेड प्लस जी। ये क्वेश्चन मैंने कई बार पढ़ा है, ये डायरेक्ट ये हमको आंसर दे देता है। अगर आपको याद नहीं हो तो फिर आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है। तो दो रुपए की वस्तु को हम तीन रुपए में बेचेंगे तो बेटा कितना बढ़ा दिया, फिफ्टी परसेंट बढ़ा दिया, फिफ्टी परसेंट बढ़ा दिया, इसलिए हमारा लाभ कितना हो रहा है यहाँ पर, ए ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन है, फिफ्टी परसेंट हमको लाभ हो रहा है। क्लियर है।
तो यहाँ पर हमारा लाभ कितना हुआ, फिफ्टी परसेंट हमारा लाभ हुआ। ठीक, चलिए तो उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। या तो आप ये फॉर्मूला याद कर लें, बहुत अच्छा है। अगर आप ये फॉर्मूला याद नहीं कर सकते तो ये लॉजिक लगा दें। इसके अलावा भी हम इसको सौ मान के भी सवाल कर सकते थे, सीपी को सौ मान के, लेकिन जो बेस्ट और शॉर्टेस्ट अप्रोच है वो यही है जो मैंने आपको बताई है। ठीक है, चलिए तो फिर अगले क्वेश्चन को लगा दिया जाए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इसको बेटा बनाइए, थोड़ा सा टाइम टेकिंग है ये, थोड़ा सा कैलकुलेटिव भी है और अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। आ, वो कहते हैं कि what sum of money at compound interest will amount to rupees four six three zero point zero eight, है ना। ये वैल्यू ही अपने आप में डेसिमल में दे दी हमारा कैलकुलेशन बढ़ाने के लिए। In their in three years, in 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 their years, if the rate of interest is four percent for the first year, five percent second year and six percent for the third year, तो आपको देखो क्या कहते हैं कि पहले साल तो चार परसेंट है, दूसरे साल पांच परसेंट है और तीसरे साल छह परसेंट है ब्याज की दर। और वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर प्राप्त मिश्रधन हमको दिया है, तो मूलधन की राशि क्या होगी? तो बेटा बहुत कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। आप देखो, मान लो मूलधन पी है, पहले साल चार परसेंट ब्याज दोगे तो मिश्रधन कितना हो जाएगा, इसका एक सौ चार परसेंट। स्टेप मेथड नहीं लगाएंगे इसमें क्योंकि अलग अलग रेट है, बहुत कैलकुलेटिव हो जाएगा, है ना। इनटू उसके बाद एक साल बाद पैसा कितना हो गया, P into one hundred four percent, फिर पांच परसेंट बढ़ा दिया तो पैसा कितना हो जाएगा, एक सौ पांच परसेंट। फिर बढ़ जाएगा आपका कितना, फिर बढ़ जाएगा आपका छह परसेंट, तो बेटा कितना हो जाएगा, एक सौ छह परसेंट। ठीक है, एक सौ छह परसेंट हो जाएगा। अब ये बढ़ बढ़ा के बेटा कितना हो गया, ये हो गया four six three zero point zero eight rupees, point zero eight rupees हो जाएगा। ठीक है, तो मूलधन क्या है ये आपको बताना है। ठीक है, प्रिंसिपल क्या है। अब ये क्वेश्चन जो है ना, ये टू मच कैलकुलेटिव हो गया, टू मच लेवल पर कैलकुलेटिव हो गया ये, है ना। काटने को आप काट सकते हो, ऐसा नहीं है कि ये नहीं कटेगा, काटते हैं। पी इंटू बेटा एक सौ चार परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, चार, एक सौ चार बटे सौ, मैं डायरेक्ट काट रहा हूं, तो चार से काटोगे तो चार दूनी आठ, चार छह चौबीस, छब्बीस बटे पच्चीस। चार से काटोगे एक सौ चार बटे सौ को आप चार से काटोगे, एक सौ चार बटे सौ को तो चार दूनी आठ, चार छह चौबीस और चार से काटोगे तो पच्चीस। क्लियर है ना। अच्छा, एक सौ पांच परसेंट को काटोगे तो पांच दूनी दस, पांच एकम पांच, और पांच से काटोगे तो ये बीस हो जाएगा, इक्कीस बटे बीस हो जाएगा।
ठीक है, अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 106, तो बेटा दो से काट देंगे तो 53 हो जाएगा, 53 और ये कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। ठीक है, अब कुछ कहीं कुछ कटने की गुंजाइश लग रही हो तो वो भी काट दो भैया, है ना। तो ये कट जाएगा 13 बार और ये कट जाएगा 10 बार। अब कुछ कटने की गुंजाइश है नहीं है, तो फिर इसको काटना ही पड़ेगा आपने को। अब 13 से इसको काटो, 21 दूनी 42 हो गया आपका, 4 बचा, 21 दूनी 42 हो गया, फिर है ना। अब कितना कितना मुश्किल सवाल हो गया ना ये, बहुत ही मुश्किल वैल्यूज हो गई है ना। तो अब ऐसी स्थिति में क्या किया जाए, काटा कूटी तो बेटा आप कर ही लोगे। अब मैं आपको वो तरीका बता रहा हूं जो कभी-कभी हमको इमरजेंसी लैंडिंग के काम करवाता है। ठीक है, अब हम वो तरीका सीखने जा रहे हैं और आप सीख चुके हो, मैं पहले पढ़ा चुका हूं, मैं कई बार उस तरीके को बताता भी हूँ, है ना। तो अब इतनी कैलकुलेटिव वैल्यूज हों तो अब क्या किया जाए, तो अब क्या किया जाए, अब किया जाए ये कि हम अपना डिजिट सम कंसेप्ट लगा देते हैं। डिजिट सम कंसेप्ट में क्या होता है कि इसका डिजिट सम निकाल लो, इसका डिजिट सम निकाल लो, यहां से पी का डिजिट सम आपको पता लग जाएगा, है ना। तो देखो पी इंटू बेटा इसका डिजिट सम क्या होगा, 4 और 1 5, 5 और 1 6 और 1 7, ये डिजिट सम हो गया बराबर। इधर डिजिट सम क्या आएगा, 4 और 6 10 और 10 और 3 13 और 13 और 8 21, 21 का 2 और 1 3, 21 का कितना हो जाएगा, 2 और 1 3। एक बार और देख लो, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, मेरे ख्याल से तो कोई गड़बड़ नहीं है। 4 और 6 10, 10 3 13 और 13 और 8, 13 और 8 21 का 2 और 1 3 हो गया, 3 हो गया। ठीक है, ये P इंटू पाँच छः तीस, तीन हो गया और तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस का ये भी 3 हो गया। अब 3 में है ना, एक बार और देख लेते हैं, 5 हो गया, 5 और 1 6 हो गया, 6 1 7 हो गया, छह सत्ते छह सत्ते बयालीस, चार और दो छः, छह पंजे तीस, तीस का जीरो का तीन, और ये भी चार और छह दस को हटा दो एक आ गया, एक और तीन चार हो गया, चार और आठ बारह, बारह का एक और दो तीन, तीन सही चल रहा है, बिल्कुल ठीक चल रहा है। तो यहाँ पर इसका डिजिट सम क्या आना चाहिए, तो देखो अब देखो चार और पाँच नौ, इसका डिजिट सम नौ है, अगर यहाँ नौ रखेंगे तो नौ तीन सत्ताईस बराबर पाँच आना चाहिए, नहीं मैच कर रहा। चार और आठ बारह, चार और आठ बारह, बारह का डिजिट सम तीन हो गया, तीन रखोगे तीन तरह का नौ आना चाहिए, ये भी नहीं हो रहा, ठीक है। चार रख दो यहाँ, चार और तीन बारह, और बारह का डिजिट सम एक और दो तीन, बिल्कुल बेटा ये मैच कर रहा है। और आठ रखोगे तो आठ रखोगे तो आठ तीन चौबीस का छह, ये भी मैच नहीं कर रहा। तो फिर यहाँ पे डिजिट सम कंसेप्ट से हमने आंसर निकाल लिया आपका चार हजार। तो ये एक बहुत शॉर्टकट अप्रोच है, इसको आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी प्रॉपर काटना है तो प्रॉपर काट लीजिए, थोड़ा समय लग जाएगा। जब ऐसे क्वेश्चन जहां पे डिफिकल्टी बहुत ज्यादा हो जाए, जब ऐसे क्वेश्चन याद रखिए जहां डिफिकल्टी कैलकुलेशन में बहुत वो टाइम बहुत ज्यादा लगे, तो वहां हम कभी-कभी डिजिट सम अप्रोच लगा लेते हैं। बस डिजिट सम में हमको ये ध्यान रखना पड़ता है कि ऑप्शन हमारे ऐसा ना हो, दो ऑप्शन ऐसे ना फंस जाएं जिनके सेम डिजिट सम हो, तो वहां पे जाके आप थोड़ा प्रॉब्लम में आ जाओगे, वहां एक्यूरेसी मेंटेन करनी पड़ती है। फिलहाल यहाँ ऑप्शन मैंने देख लिए थे, यहाँ नौ है, यहाँ बारह है, या चार है, या आठ है, तो सबके डिजिट सम अलग अलग हैं, तो फिर यहाँ कोई दिक्कत नहीं थी डिजिट सम को अप्लाई करने में, ठीक है। चलिए तो लेते हैं आज का अगला question, question नंबर फिफ्टीन। हमारे पांच क्वेश्चन और बाकी हैं, फटाफट से हम पांच क्वेश्चन बनाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है देखते हैं। The efficiency of A, B and C are in the ratio two five seven. Working together they can complete it together, they can working together they can complete a work in ten days. Okay, in how many days will A alone be able to complete thirty percent of the work? ठीक है, तो A, B और C का बेटा अनुपात दे रखा है, क्षमता का अनुपात दो अनुपात पांच अनुपात सात। एक साथ काम करते हुए वे एक साथ काम कर सकते हैं और एक काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। एक साथ काम करते हुए वे एक साथ काम कर सकते हैं और दस, अच्छा साथ में मिलके दस दिन में काम पूरा कर लेते हैं। ए अकेले काम का तीस परसेंट भाग कितने दिन में पूरा कर लेगा? तो आपको बताना है ए अकेले काम का थर्टी परसेंट कार्य कितने दिन में कर लेगा। ठीक है, तो जल्दी से आपको मैं कुछ समय दे रहा हूं सोचने के लिए। अच्छा सवाल है, बहुत ही बेसिक है और थोड़ा बेसिक से अलग भी है, है ना। एग्जाम में क्वेश्चन है दो हज़ार बीस में ही ये पूछा गया क्वेश्चन है एग्जाम में, तो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, सोचिए थोड़ा सा जब तक मैं इसको पिक्चराइज करता हूं।
तो आपको जैसा कि मैंने बताया था कि वन डे वर्किंग का रेशियो और एफिशिएंसी बेटा एक ही बात होती है। तो एबीसी की हमको रेशियो दे रखी है दो पाँच सात एफिशिएंसी का, तो इसका मतलब ये हमारी वन डे वर्किंग का रेशियो हो गया। इसका मतलब ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा वन डे वर्किंग का रेशियो हो गया। बात समझे आप, है ना। तो आप आ, इसको बोल सकते हैं कि भैया ए जो है वो अकेला दो दिन में काम कर सकता है। एक लड्डू एक, एक दिन में कितने लड्डू बना लेगा, दो। बी जो है एक दिन में कितने बना लेगा, पांच। और जो सी है वो एक दिन में कितने बना लेगा, सात। यही है। तो हम बोल सकते हैं कि ए जो है वो एक दिन में दो लड्डू बना लेता है, बी एक दिन में पांच बना लेता है, सी एक दिन में सात बना लेता है, हम बोल सकते हैं। तो ये तीनों मिलके काम करें तो एक दिन में कितने लड्डू बन जाएंगे, सात सात चौदह, सात और सात चौदह। और आपको बोल रहे हैं कि ये तीनों मिलके दस दिन में काम खत्म कर देते हैं। आपको क्या बोल रहे हैं कि ये तीनों मिलके दस दिन में काम खत्म कर देते हैं, यही बोल रहे हैं, ठीक है। तो आप देखो कि ए बी और सी मिलके काम खत्म कर लेते हैं दस दिन में, मिलके काम खत्म कर लेते हैं दस दिन में, ठीक है। तो जो एफिशिएंसी का रेशियो दिया था दो पाँच सात, वो हो गया हमारा वन डे वर्क का रेशियो। मतलब एक दिन में दो लड्डू बना सकता है, बी एक दिन में पांच बना सकता है, सी एक दिन में सात बना सकता है। तो तीनों मिलके एक दिन में कितने बना सकते हैं, चौदह। और चौदह तीनों मिलके एक दिन में बना लेंगे तो इन्होंने दस दिन तक काम किया तो दस दिन में कितने बना लेंगे जी, दस इंटू चौदह चालीस। तो हमारा टास्क कितना हो गया, टास्क हो गया हमारा एक सौ चालीस। सब बात समझे आप। तीनों मिलके एक दिन में चौदह बना रहे हैं तो दस दिन में पूरा काम खत्म कर लेते हैं। तो एक दिन में चौदह, दस दिन में कितने, एक सौ चालीस। अब प्रश्न ये है कि ए अकेला काम का तीस परसेंट भाग कब कर लेगा, ये आपको बताना है। तो देखो ए अकेला पूरा काम कब कर लेगा, एक सौ चालीस बटे दो दिन में, यानी सत्तर दिन में। एक काम कब कर लेगा, सत्तर दिन में। लेकिन बेटा हमको तीस परसेंट काम करना है तो हमको एक सौ पूरा काम नहीं करना, तो हम एक लाइन में ही अगर इसको खत्म करें तो एक काम कर रहे हैं हम एक, एक सौ चालीस बटे दो दिन में, तो तीस परसेंट काम कब खत्म कर लेंगे, तो तीस परसेंट मतलब क्या होता है, तीन बटे दस। तो तीन बटे दस काम कब खत्म कर लेंगे ये हमको निकालना है। तो कितना हो गया, दो से चौदह कटा सात बार, सात तीन इक्कीस दिन में। तो आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी वन डेज। तो इसका आंसर कितना हो गया, D option twenty one days. Clear है? तो I think आपको क्लियर हो गया होगा भाई, कोई दिक्कत नहीं आई होगी इसमें।
ठीक, चलिए तो फिर सोलहवें question के बाद बढ़ते हैं सत्रहवें प्रश्न पर, पंद्रहवें के बाद, सॉरी पंद्रह question हम कर चुके हैं और अब हम बढ़ते हैं पंद्रह के बाद सोलहवें question पर। चलिए question मैंने स्क्रीन पे लगा दिया है और ये question आज का क्या बोलूं सबसे खूबसूरत question है। ये चैलेंज है आपके लिए कि इस question को आप हिंदी की जगह आप इंग्लिश में पढ़ेंगे इस question को तो जल्दी आप समझ पाएंगे। तो आपको मैं थोड़ा सा समय देता हूं कि आप इस question को आराम से देखें और बनाएं। ठीक है, पर्याप्त आपको समय देता हूं, दो मिनट का टाइम देता हूं इस question के लिए, क्योंकि मजा तभी आएगा जब एक एफर्ट आप खुद इस question में कर लो, क्योंकि ये question बहुत ही प्यारी लैंग्वेज में है और जितना ये कंफ्यूज कर रहे हैं उतनी ही जल्दी इसका आंसर आ जाता है, है ना। तो Anurag can walk a certain distance in 52 days, ठीक है, when he rest 10 hours a day। मैं आपको एक बार समझा भी देता हूं इस question को। अनुराग जो है एक दूरी को बावन दिन में पूरा कर लेता है, when he rest 10 hours a day, जबकि वो एक दिन में कितना रेस्ट करता है, दस घंटे रेस्ट करता है, एक दिन में दस घंटे वो रोक रहा है। ठीक है, how long will he take for twice the distance, तो वो दोगुनी दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। If he walk, जबकि वो यदि वो वॉक कितना करे, if he walk twice as fast, मतलब जितना वो जिस गति से पहले चल रहा था उससे डबल गति से अब चले, twice as fast and rest twice as long, और रेस्ट भी कितना करे, जितना रेस्ट पहले कर रहा था उससे दोगुना वो आराम करे। ठीक है, तो आप देखो उसने अपनी स्पीड भी डबल कर दी, रेस्ट भी डबल कर दिया, डिस्टेंस भी डबल कर दी। अब आपको बताना है कि वो डबल दूरी, पहले जितनी दूरी चल रहा था उससे डबल दूरी वो कितने समय में तय कर लेगा। तो आपको इसकी लैंग्वेज पकड़ में आई, समझ में आई आपको, है ना। तो अनुराग बावन दिन में एक निश्चित दूरी तय कर चल सकता है, वह जब वो दिन में दस घंटे आराम करता है, पहले पहले बावन दिन में पूरा एक डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, रोज दस घंटे आराम कर रहा है, ठीक है, दस घंटे आराम कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, बाकी के चौदह घंटे चल रहा है इसका मतलब, है ना। अब वो डबल दूरी जाए, पहले जितना जा रहा था उससे डबल दूरी जाए, उसमें समय कितना लगेगा ये बताना है। यदि वो दो बार, यदि वो डबल थे, दो बार तेजी से चलेगा, मतलब क्या हो गया बेटा यहाँ पे, यहाँ दो बार तेजी से, दो बार है ना डबल दुगनी, इसका मतलब हो गया दोगुनी तेजी से, दो गुनी तेजी से चलता है और हर दिन दो बार दो बार का मतलब यहाँ बेटा कितना हो गया, दुगना आराम करता है, इसका मतलब हो गया दुगना आराम करता है, दुगना आराम करता है। बस ये लैंग्वेज इसकी बहुत परेशान कर देती है, ये दो बार कंफ्यूज कर देता है। तो दुगनी तेजी से चलेगा, दुगना आराम करेगा। अब आप बताइए कि उसको कितना समय लगेगा, ठीक है। तो बेटा आपको नहीं लगता कि ये एमडीएच कंसेप्ट से सवाल बन जाएगा, है ना। अब यहां पर क्या क्या है देखो कि एक व्यक्ति है, दिन भी दिए हैं, ठीक है, घंटे भी दिए हैं और स्पीड भी दी है, स्पीड मतलब एफिशिएंसी भी दे रखी है। तो M one, D one, H one, E one ये सब दे रखा है, बटे बटे हमारा वर्क भी दे रखा है, डिस्टेंस ट्रेवल वर्क है। अब सेकंड केस में व्यक्ति एम टू हो जाएगा, कितने दिन लगाएंगे, कितने घंटे रोज चल रहे हो, और आपकी एफिशिएंसी क्या है, मतलब स्पीड क्या है, यही सब है, बटे वर्क टू। ये आज का मैं बोल रहा हूं ना, ये आज का चैलेंज है क्वेश्चन, ये सबसे प्यारा क्वेश्चन है ये आज का, और प्रीवियस ईयर में 2020 में ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो बेटा बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तो देखो क्या है कि अनुराग तो एक बंदा है, अनुराग एक बंदा है, तो एक व्यक्ति, एक व्यक्ति बावन दिन में, एक व्यक्ति बावन दिन में दस घंटे आराम कर रहा है तो चौदह घंटे चल रहा है, चौदह घंटे चलता है और उसकी स्पीड एक है, तो वो क्या करता है, वो एक दूरी तय कर लेता है। लेकिन भैया वही एक व्यक्ति अब कितने दिन में, कितने दिन में, कितने दिन में, तो डी टू हमको फाइंड आउट करना है, डबल तेजी से चल रहा है और डबल आराम कर रहा है। अब देखो पहले वो दस घंटे आराम कर रहा था, पहले डबल दस घंटे आराम कर रहा था, तो इस बार आराम कितना करेगा, बीस घंटे आराम करेगा। तो बीस घंटे आराम करेगा तो वो चलेगा कितना, चार घंटे रोज चलता है। तो टी टू का मान कितना हो गया, चार घंटे, या एच टू का मान कितना हो गया, चार घंटे। स्पीड आपने डबल कर दी, स्पीड आपने क्या कर दी, डबल कर दी, और दूरी भी आपने दुगनी कर दी। बात समझे आप? तो आप इस चीज को, इस क्वेश्चन को मैं फाइनली आपको समझा रहा हूं कि भैया स्पीड डबल हो गई एक से दो, दूरी डबल हो गई एक से दो, आराम भी डबल हो गया, दस घंटे चल, पहले आप दस घंटे आराम करते थे, अब बीस घंटे चलोगे, आराम करोगे। दस घंटे चल आराम कर रहे थे तो चल कितना रहे थे, चौदह घंटे एच वन, और अब बीस घंटे आराम करोगे तो एच टू कितना हो जाएगा, चार घंटे। तो बेटा ये हो गया आपका एच वन और ये हो गया आपका एच टू। उम्मीद करता हूं अब आपको पूरी लैंग्वेज इसकी समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो बेटा अब इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, बाकी तो आप सवाल में कुछ बचा नहीं। तो तेरह चौक बावन होता है, ते चार से काटोगे तेरह बार, तेरह चौक बावन होता है, और दो से काटोगे तो ये दो से दो कट गया, दो से दो कट गया, तो तेरह इंटू चौदह बच रहा है। क्या बच रहा है? तेरह इंटू चौदह, तो तेरह चौक बावन, पांच बचा, तेरह एकम तेरह पांच अट्ठारह, तो आंसर कितना हो गया? वन एट्टी टू, यानी कि डी ऑप्शन आपका आंसर हो, वन एट्टी टू यानी कि डी ऑप्शन आपका आंसर हो गया। तो वो बहुत ही प्यारा सवाल था, बहुत कंफ्यूज करने वाला सवाल था, और उम्मीद करता हूं कि इस क्वेश्चन को आपको अब कोई दिक्कत नहीं आएगी इसको। और जो भी बेटा डेली डोज में आपको क्वेश्चन मिलते जाएं, अच्छे क्वेश्चन मिलते जाएं, आपको लगे कि भाई इन बीस क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन बड़ा शानदार है, उनको आप नोट कर लिया कीजिए, उनका एक नोट्स बना लीजिए, आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, कुछ भी ऐसा करिए, है ना, तो वो जिससे आपके दिमाग में रहे वो निकले नहीं है। पर्पज यही है कि हम जो सवाल लगाते जा रहे हैं उसमें से जो ठीक ठाक क्वेश्चन आपको लगते हैं उनको आप अलग से लिखते जाएं, नोट करते जाएं। जब उनको एक बार और लगाएंगे तो वो हमेशा के लिए आत्मसात हो जाएंगे आपके, है ना। चलिए तो बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ, और आज का हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आज का हमारा question number seventeen, the average marks of forty students was found to be sixty eight. चालीस बच्चों के जो औसत नंबर है वो सिक्सटी एट है। If the marks of two students were incorrectly entered as forty-eight and sixty-four instead of eighty-four and forty-six, ठीक है, तो चौरासी की जगह हमने एंटर कितने कर दिए? अड़तालीस। तो सही मार्क्स कितने थे? चौरासी, और एंटर हमने कितने कर दिए? हमने एंटर कर दिए कितने? अड़तालीस। और इसी प्रकार जो सही मार्क्स थे छियासठ उसकी जगह चौंसठ कर दिया, जो छियासठ था उसकी जगह हमने क्या कर दिया? चौंसठ कर दिया। ये एक्चुअल वैल्यू थी, ये गलत वैल्यू थी। अब आपको बताना है सही एवरेज क्या होगा। अच्छा, चालीस बच्चे हैं, बच्चे कितने हैं? चालीस, बच्चे कितने हैं? चालीस, और उनका एवरेज कितना दे रखा है? अड़सठ दे रखा है, एवरेज दे रखा है अड़सठ, एवरेज इनका दे रखा है अड़सठ, ठीक है, ये आपका सीन है। तो भाई आप ये सोचो कि एंट्री कर दी हमने, ये हमने एंट्री कर दी है, तो 48 की एंट्री की थी, करना था चौरासी का, तो बेटा कितने नंबर बढ़ जाएंगे अब करेक्शन करोगे तो चौदह में से आठ गया तो छह, और सात में से चार गया छत्तीस नंबर तो बेटा यहां बढ़ जाएंगे। अच्छा यहां नंबर कम हो जाएंगे भाई, चौसठ तुमने एंट्री कर दिए थे, थे छियालीस, तो कितने नंबर ज्यादा ले लिए, माइनस कर दो, तो चौदह में से छह गया तो आठ नंबर तो ये कम हो जाएगा, और पांच में से चार गया तो एक अट्ठारह ही है, तो रिजल्टेंट चेंज ये आएगा कि अट्ठारह नंबर बढ़ रहे हैं आपके, जो भी आपने गलती सुधार की वो अट्ठारह नंबर बढ़ रहे हैं। अब अट्ठारह नंबर किस पे बढ़ रहे हैं? चालीस बच्चों पर, तो औसत वृद्धि कितनी होगी, औसत वृद्धि, औसत वृद्धि कितनी होगी ये आपको निकालना है।
तो औसत वृद्धि होगी ये कि आप 18 की वृद्धि कर रहे हो 40 पर, तो ऑन एन एवरेज एक बच्चे पर वृद्धि कितनी होगी? चार से काटोगे चार चौक सोलह और चार पंजे बीस, तो पॉइंट फोर फाइव की वृद्धि हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? पॉइंट फोर फाइव की वृद्धि। तो पुराना जो औसत 68 था वो अब हो जाएगा हमारा 68.45। कितना हो जाएगा? 68.45, यानी कि सी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है भाई, क्लियर है। तो भैया ये हमारा 17 क्वेश्चन था। आई होप आप पूरी तरह समझ चुके हैं इसको, है ना। और एवरेज का एक बेसिक क्वेश्चन था। और हम लेते हैं फटाफट से बेटा आज का अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। एक पहिया एक सेकंड में साढ़े तीन बार घूमता है। 55 रेडियन कोण को घुमाने में पहिए को कितना समय लगेगा? ठीक है, देखो रेडियन आप समझ लेना क्या होता है। जो पाई होता है ये रेडियन में होता है। पाई क्या होता है? रेडियन में होता है। पाई का मतलब कितना होता है? 180 डिग्री होता है। पाई का मतलब क्या होता है? 180 डिग्री। आप देखो जब होता क्या है, पहिया जब एक चक्कर लगाता है तो एक चक्कर में तय दूरी कितनी होती है? Two pi are. एक चक्कर में जो दूरी होती है, मैं दूरी वो कितनी होती है? टू पाई आर होती है। मैं दूरी ये कितनी होती है? टू पाई आर होती है, टू पाई और आर. एक चक्कर की दूरी कितनी होती है? टू पाई आर. ठीक है, अब पाई रेडियन में, यहाँ पाई रेडियन में, इसको हम बाईस बटे सात भी ले सकते हैं। आर का मान बेटा कितना दे रखा है? वो कह रहे हैं एक सेकंड में साढ़े तीन बार घूमता है। वो घूम रहा है एक सेकंड में साढ़े तीन बार। एक सेकंड में कितना घूम रहा है? साढ़े तीन बार। अब एक बार में वो कितना घूमता है? टू पाई आर. एक बार में वो कितना घूमता है? टू पाई आर. ठीक है, एक बार में वो कितना घूमता है? टू पाई आर या 180 डिग्री। अब इसको हम दूसरे एंगल से देखेंगे क्योंकि यहाँ तो ये बात लगी नहीं रही है, मैंने पूरा सवाल नहीं पढ़ा था। तो देखो एक बार में कितना घूमेगा वो? 180 डिग्री। पहिया जो है गोल होता है पूरा, एक बार में कितना घूम जाएगा? 180 डिग्री। 180 का डिग्री का मतलब है वो कितना घूम जाएगा? तीन सौ साठ डिग्री घूम जाएगा। इसका मतलब वो कितना घूम जाएगा? टू पाई। टू पाई का मतलब हो गया 360 डिग्री। तो पहिया एक बार में कितना घूम जाएगा? 360 डिग्री, पूरा राउंड ले लेगा और पूरा घूम जाएगा 360 डिग्री। तो एक बार में कितना घूमेगा? टू पाई। रेडियन में बात कर रहे हैं क्योंकि, तो इसका मतलब एक सेकंड में वो कितना चल लेता है? वो चल लेता है एक सेकंड में वो साढ़े तीन, साढ़े तीन बार घूम लेता है। एक, अब एक बार में बेटा कितना घूमता है वो? एक बार में घूमेगा, एक बार में घूमेगा टू पाई, एक बार में कितना घूमेगा? टू पाई। तो साढ़े तीन बार में कितना घूमेगा? तो साढ़े तीन बार में घूमेगा साढ़े तीन इंटू टू पाई, साढ़े तीन इंटू टू पाई।
तो साढ़े तीन इंटू टू पाई का मतलब क्या हो गया, साढ़े तीन इंटू टू और बाईस बटे सात, बाईस बटे सात है ना, तो ये हो गया सात, साढ़े तीन, सात से सात कट गया, बाईस आ गया। तो इसका मतलब एक सेकंड में वो कितने रेडियन घूम जाएगा, बाईस रेडियन घूम जाएगा। बात समझे आप? तो इसका मतलब वो एक सेकंड में बाईस रेडियन घूम गया। अब उसको घूमना कितना है, पचपन रेडियन। तो पचपन रेडियन घूमने में कितना समय लगेगा, तो अब उसको घूमना कितना है, पचपन रेडियन। तो बेटा कितना हो रहा है ये, ये, ये कितना हो रहा है, उतना ही इसको बढ़ा दो। तो ये रेशियो कितना आ रहा है, ये आ रहा है ढाई बार, ढाई गुना हो गया, ये पांच बटे दो घूम गया, पांच बटा दो गुना हो गया। तो इसको भी आप पांच बटे दो कर दो, तो ये पांच बटे दो सेकंड लेगा, पांच बटे दो सेकंड लेगा, मतलब टाइम कितना लेगा, ढाई सेकंड का टाइम ले लेगा। यानी आंसर क्या हो गया आपका, बी ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन हो गया। ठीक है, आपका आंसर कितना हो गया, बी ऑप्शन, यानी कि 2.5 सेकंड। क्लियर है, आपका आंसर हो गया 2.5 सेकंड। ठीक है भाई, चलिए तो जल्दी से दो क्वेश्चन और बचे हैं, फटाफट दो मिनट के अंदर उनको पूरा करके क्लास खत्म करें अपनी। और हमने ये क्वेश्चन बना लिया है और उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन समझ में भी आ गया होगा। और लेते हैं फटाफट आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए तो 19 नंबर क्वेश्चन है हमारे डेली डोज का, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। यदि किसी त्रिभुज के शीर्ष लंब में 10% की वृद्धि होती है, परपेंडिकुलर 10% बढ़ रहा है और एरिया कांस्टेंट है, तो उसके आधार में कितनी कमी होगी। बड़ा प्यारा सा बेसिक सा सवाल है। तो देखो ट्रायंगल में क्या होता है, ट्रायंगल में ट्रायंगल का जो एरिया होता है क्या होता है, base into height, base into height है ना। यदि किसी त्रिभुज के शीर्ष लंब में 10% की वृद्धि हो जाती है और उसका क्षेत्रफल फिर भी कांस्टेंट है, तो उसके आधार में कितनी कमी होती है। ठीक है, ऊंचाई यानी कि शीर्ष लंब। तो बेटा एरिया क्या होता है, एरिया जो होता है वो होता है half base into height. Area होता है हाफ बेस इंटू हाइट। ठीक है, तो कह रहे हैं कि जो हाइट है वो 10% बढ़ रही है, हाइट 10% बढ़ रही है, तो विड्थ में यानी बेस में कितनी कमी करें कि एरिया में कोई चेंज ना हो, एरिया में कोई चेंज ना हो, एरिया सेम रहे। तो यहाँ पे कांस्टेंट रेशियो वाला कंसेप्ट लग जाता है बेटा। Product of two parameter is always constant अगर है तो हाइट का जो रेशियो है उसका रेसिप्रोकल होता है बेस का रेशियो। 10% हाइट बढ़ रही है बेटा, 10% हाइट बढ़ रही है, इसका मतलब हाइट कितनी हो रही है, 10 से 11। इसका मतलब बेस हमारा कितना हो रहा होगा, बेस हो रहा होगा हमारा 11 से 10, तभी तो बेस और हाइट का प्रोडक्ट हमारा कांस्टेंट होगा। बात समझे या नहीं समझे भाई, है ना, बात समझे या नहीं समझे। अगर आपने कंसेप्ट पढ़ा हुआ है तो आप तेजी से समझ जाओगे, अन्यथा आपको हो सकता है थोड़ी दिक्कत हो, क्योंकि जिस लॉजिक से मैं बता रहा हूँ, है ना। तो बेस और हाइट का प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट आ रहा है, इसका मतलब हाइट का जो रेशियो है उसका उल्टा रेशियो होगा बेस का। ठीक है, तो यहाँ पर बेस आप देखिए बेटा कितना हो गया, बेस हो गया आपका ग्यारह से दस, दस अनुपात ग्यारह हाइट का रेशियो, तो बेस का रेशियो क्या होगा, ग्यारह अनुपात दस। तो आपको बताना है आधार में कितने प्रतिशत की कमी, तो एक की कमी हो रही है ग्यारह पर into hundred percent, into hundred percent, तो कितना हो जाएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे, नौ ग्यारह बटे सौ बटे ग्यारह आएगा, तो ये सी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन हो गया। हमारा यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो गया, सी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं आज के अपने आखिरी क्वेश्चंस पर, और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, और ये आज की हमारी क्लास का आखिरी क्वेश्चन है। या हम कहें दो हज़ार इक्कीस में हम आखिरी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। कल हम अपने मंडे को हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, वो फिर नए सेट से होगी। चलिए तो बेटा लास्ट क्वेश्चन आज का देखते हैं। वो कहते हैं कि एक खोखले अर्ध गोले अर्ध गोलाकार बर्तन का आंतरिक व्यास दे रखा है और स्टील सीट से बनाए जो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की है।
रूम में एक टॉवेल और एक पानी की बोतल।
तो एक अर्धगोला है बेटा, ये अर्धगोला है और आंतरिक व्यास इसका दे रखा है, कितना दे रखा है आंतरिक व्यास चौबीस, तो इसकी रेडियस कितनी होगी बारह, इसकी रेडियस कितनी होगी बारह, लेकिन जो इसकी दीवार की थिकनेस है वो पॉइंट फाइव है, दीवार की थिकनेस कितनी है पॉइंट फाइव है, दीवार की थिकनेस पॉइंट फाइव है।
आपको ऑयल से मिल जाएगी।
तो यहाँ पे फिर देखो कैपिटल आर और स्मॉल आर की बात कर रहे हैं, तो स्मॉल आर तो हमको बारह दे रखी है, लेकिन अगर आप कैपिटल आर की बात करोगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जो कैपिटल आर है वो आपकी कितनी हो जाएगी ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ये खुद कितनी हो जाएगी ट्वेल्व पॉइंट फाइव। थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, उल्टा लिख दिया शायद मैंने। अच्छा ये इसको हम स्मॉल आर बोल देते हैं और कैपिटल आर बड़ी, ठीक, कैपिटल आर कितना हो गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। और बर्तन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है, टोटल सरफेस एरिया हमको बर्तन का निकालना है, ठीक है। तो बेटा बहुत कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, टू मच कैलकुलेटिव क्वेश्चन आ गया है, पाई के फॉर्म में आंसर है। मैं इसका फॉर्मूला पहले बना दूं। तो बेटा जो अर्धगोले की जो सर कर्व्ड एरिया है, दो कर्व्ड एरिया होंगे, दो कर्व्ड एरिया होंगे और ऊपर दो रिंग बनेंगी, कटा हुआ जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, और सब कुछ मिला के टोटल सरफेस एरिया आएगा। तो सबसे पहले जो हम टीएसए का फॉर्मूला लिखेंगे यहाँ पे, टोटल सरफेस एरिया वो कितना होगा, तो देखो पूरा जो गोला होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो आधा गोला होता है पाई आर स्क्वायर, आधा गोला कितना होता है हमारा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, तो टू पाई आर स्क्वायर है ना। तो पूरा गोले का जो कर्व्ड एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो आधे का टू पाई आर स्क्वायर होगा, टू पाई Capital R square plus two pi small r square. अच्छा, अब जो रिंग बनेगी, जो कटा हुआ हिस्सा होगा, आप अर्धगोले को ऊपर से देखोगे तो ऐसा उसका फेस दिखेगा ऐसा। तो ये वाला जो भाग है ये तो आपका सरफेस है ही, बीच में कटा हुआ है, तो बेटा इसका एरिया कितना हो जाएगा, pi r square minus pi r small r square, है ना। तो pi r square minus pi r small r square यही हो जाएगा। तो, तो ये इसमें और जुड़ेगा, तो इसको और जोड़ दो और पाई को कॉमन ले लो,
यार वो मिल जाएगा पाउच मिल जाएगा उसमें पैसे नहीं मिल पाया नहीं मिल पाया sir उसका होते हैं चलो ठीक
pi r square minus r square, ठीक है, ये हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इस रिंग का क्षेत्रफल, ये हो गया हमारा इस रिंग का क्षेत्रफल। तो इस पूरे को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखो यहां से टू पाई कॉमन आ जाएगा। अब इसको पूरे को सॉल्व करना है और इसको आप इसको सॉल्व करेंगे तो अब इसको सॉल्व करने में ही पूरी आपकी कैलकुलेशन है, कलाकारी है। तो इसको आप सॉल्व करके बेटा देख लेना और इसका जो आंसर है वो इसका आंसर जो आना चाहिए वो आना चाहिए डी, है ना। वो इसका आंसर क्या आना चाहिए, डी इसका आंसर आना चाहिए। कैलकुलेशन थोड़ा ज्यादा है, है ना। तो पाई को कॉमन ले लो, पाई को आप कॉमन ले लो, कॉमन ले लिया, पाई के फॉर्म में ही आंसर है। तो आर स्क्वायर कैपिटल आर कितना हो जाएगा, एक सौ चवालीस, कैपिटल आर एक सौ चवालीस, इसको हम पच्चीस बटे दो ले सकते हैं, तो एक सौ चवालीस दो, दो सौ अट्ठासी,
यार तेल की शीशी ले लेंगे अपन तेल मैं दे रहा हूँ। है।
दो सौ अट्ठासी हो जाएगा, है ना। और ये हो जाएगा आपका पच्चीस बटे दो, साढ़े बारह, पच्चीस बटे दो, पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस बटे दो हो जाएगा, ये हो जाएगा छह सौ पच्चीस बटे दो, और ये आपका r square minus r square यानी a plus b into a, ये हो जाएगा आपका एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस और माइनस ये हो जाएगा आपका छह सौ पच्चीस बटे चार। तो बेटा इसको आप कैलकुलेट करके देखना, आपका जो आंसर है वो कितना आना चाहिए, six one two point seven five. ज़्यादा कैलकुलेटिव था, टू मच कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, है ना। तो इसका आंसर आएगा डी, है ना। तो भैया आज की क्लास को हम यहीं विराम देते हैं। मैं आज लाइव क्लास नहीं ले सका, कुछ ऐसी परिस्थितियों में फंसा हूँ कि कुछ नेट प्रॉब्लम होने की वजह से लाइव क्लास नहीं हो पाई, इसीलिए मैं आ, ये क्लास को रिकॉर्ड करके डाल रहा हूँ। बहुत कोशिश की ये क्लास लाइव हो जाए, बट क्लास लाइव नहीं हो पाई। और तो रिकॉर्डेड क्लास बेटा मैंने आज डाली है और डेली डोज में बीस क्वेश्चन हमने कर लिए हैं। और हम अगली क्लास लेंगे मंडे से, हम अगली क्लास हम लेंगे मंडे से, और मंडे से क्लास लेने के बाद हम लाइव रहेंगे। तो आपकी अगली क्लास बेटा होगी मंडे को, मंडे को, सोमवार को होगी। सोमवार I think तीन तारीख का है। यूजुअल टाइम पर ही होगी, ग्यारह बज के पंद्रह मिनट सुबह ही होगी, ग्यारह बज के पंद्रह मिनट सुबह पर ही होगी, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहाँ विराम देते हैं और जाते जाते मैं आपको बता दूं कि मेरा रेफरल कोड है Abhay S live, Abhay S live, और इस रेफरल कोड का यूज करके आप टेन परसेंट Subscription फीस में एडिशनल डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और अकेडमी पर अगर आप कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो टू ईयर का कोर्स आप परचेस करें, बेस्ट रहता है, जिसकी फीस हमारी सोलह हज़ार रुपये है। Unacademy की सोलह हज़ार Subscription फीस है, लेकिन ये डिस्काउंट अप्लाई करने के बाद ये चौदह हज़ार चार सौ रुपये में आप टू ईयर का Subscription ले सकते हैं। और इस Subscription से आप MPPSC या व्यापम के किसी भी एग्जाम को, किसी भी एग्जाम को आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, सारे सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं, और वो भी एमपी के टॉप एजुकेटर्स के साथ। तो साथियों, आज की क्लास को हम यहीं विराम देते हैं और जाते जाते आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दो हज़ार बाईस आपके लिए इक्कीस जैसा भी निकला हो, लेकिन दो हज़ार बाईस हमारा आपके लिए मंगलमय हो, आपके जीवन में सिलेक्शन की खुशी वो लेकर आए, इससे बड़ी कोई बात आपके लिए नहीं हो सकती है। तो बस भगवान से यही प्रार्थना करेंगे कि दो हज़ार बाईस में आपके जीवन में आपके जितने भी सपने हैं वो साकार हों, वो पूरे हों, ठीक है। तो फिर मिलेंगे आज के बाद हम दो हज़ार बाईस में, तारीख तीन होगी, समय होगा सुबह का सवा ग्यारह बजे। चलिए नमस्कार।
गजब के प्रेजेंटर।